तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या है कि हमें बेसिकली एक सॉलिड स्फीयर है जिसका मास m है और रेडियस r है, और इस सॉलिड स्फीयर की वजह से gravitational pressure, find the pressure P inside the sphere, मतलब इस सॉलिड स्फीयर से कुछ डिस्टेंस पर जाओगे तो वहाँ पर कितना gravitational pressure बनेगा उसको निकालना है। और ये gravitational pressure क्यों बनता है? बिकॉज ग्रेविटेशनल कंप्रेशन, ठीक है। As a function of distance r from the centre, the evaluate P at the centre of the earth, assume it is uniform sphere, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो सेंटर पर कितना होगा, तो सेंटर पे तो आर की वैल्यू जीरो होगी। तो यहाँ से मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले एक जनरल डिस्टेंस आर पे मैं निकालता हूँ। तो आर पे निकालने के लिए यहाँ पर एक एस, एक आर डिस्टेंस पे यहाँ पे मैं चला गया, ये डिस्टेंस आर है और ये पूरा का पूरा इस सॉलिड स्फीयर का डिस्टेंस कैपिटल आर है, मास कैपिटल एम है, डिस्टेंस कैपिटल आर है। तो इस पी पॉइंट पर हमें gravitational pressure निकालना है। एक्चुअली आप इमेजिंग कर सकते हो कि ये जो सॉलिड स्फीयर है बहुत सारे सेल से बना हुआ है ऐसे, और ये सारे सेल कॉन्ट्रैक्ट होके कोलैप्स होना चाहते हैं यहाँ। तो इधर की डायरेक्शन में जो नॉर्मल ऐसे जो नॉर्मल लगेगा यही इनको बचा के ऐसे रखा है, ठीक है, समझ रहे हो, जिसकी वजह से ये कोलैप्स नहीं हो पा रहा है। तो एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखे हुए हैं। तो कुल मिला के जो है उनकी वजह से जो कंप्रेशन है वो पूरी तरह से एवॉइड है, और इस वजह से यहाँ पर प्रेशर है। यहाँ पर टॉप पर प्रेशर मिनिमम होता है और वो ज़ीरो है, और यहाँ पर प्रेशर मैक्सिमम होता है, ठीक है। तो जब मैं यहाँ से सेंटर से दूर जाऊँगा तो प्रेशर निकालने के लिए सिंपल सा आप फ्लूइड में पढ़े होगे, फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़े होगे कि अगर लिक्विड के ट्यूब के अंदर जाते हैं, ट्यूब के अंदर जाते हैं यहाँ से, तो, तो इस पॉइंट पर प्रेशर P1 है, इस पॉइंट पर प्रेशर P2 है। तो P2 माइनस P1 जो प्रेशर डिफरेंस है, P2 minus P1 is equal to rho G H होता है। तो इसी फार्मूले को मैं यहाँ से एक छोटा सा यहाँ से डेप्थ, यहाँ से मैं कुछ डेप्थ पर गया, यहाँ से ये वाला, यहाँ से डेप्थ में यहाँ इस डेप्थ पर गया, और ये डेप्थ कितना है, तो ये डेप्थ बेसिकली तुम देखोगे तो एक छोटा सा थिकनेस, एक छोटा सा थिकनेस dx एलिमेंट लिया हूँ मैं, ये dx एलिमेंट ऐसा, ये वाला dx एलिमेंट, इस छोटे से dx एलिमेंट की वजह से अगर आप इस डी एक्स एलिमेंट की वजह से अगर आप प्रेशर लिखोगे तो वो प्रेशर डी पी होगा और रो जी डी एक्स होगा, ठीक है ना। आई बात समझ में? बहुत आसान तरीके से पढ़ा रहा हूँ यार, जेई एडवांस में इस पर कई बार क्वेश्चन आया है, तो आप इसको ज़रूर कर लेना। तो यहाँ से ये जो छोटा सा एलिमेंट है, इस छोटे से एलिमेंट पे प्रेशर मैं लिखना चाह रहा हूँ। तो इस छोटे से एलिमेंट पे pressure density, density is equal to sphere की mass divided by volume four by three pi R cube और मल्टीप्लाइड बाई जी। इस डिस्टेंस पे यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे एक्स ले लो, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे जो ग्रेविटेशनल फील्ड होगी उसकी वैल्यू होगी G M X over R की पावर क्यू और ये D X, this is the D P. तो स्मॉल gravitational pressure छोटे से एलिमेंट डी एक्स सेल का, तो डी पी की जो वैल्यू आ जाएगी वो देखो ये थ्री ऊपर चला गया और फोर यहीं रह गया, तो यहाँ से तुम देखोगे तो थ्री बाई फोर और ये जी एम का स्क्वायर बना और इधर बना पाई और आर की पावर सिक्स और इधर बचा एक्स डी एक्स। अब लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दो यहाँ, ठीक है। एक्स की वैल्यू जब एक्स की वैल्यू स्मॉल आर से, तो जो प्रेशर था वो मान लेते हैं पी था, तो एक्स की वैल्यू जब कैपिटल आर हुआ टॉप पर तो प्रेशर ज़ीरो हुआ, तो ये zero minus P is equal to three by four capital G M का स्क्वायर पाई आर की पावर सिक्स और यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू और इस एक्स की लिमिट जाएगी प्यारे बच्चों, लिमिट जाएगी स्मॉल आर से कैपिटल आर। तो यहाँ से तुम देखोगे तो ये इस माइनस साइन को इग्नोर कर दो तो pressure three is equal to G M square over four pi R की पावर सिक्स और यहाँ से आर स्क्वायर ओवर टू। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा थ्री जी एम का स्क्वायर और यहाँ एट पाई आर की power four, this is the यहाँ no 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 यहाँ से एट पाई आर की पावर सिक्स, यहाँ हल्का सा कैलकुलेशन मिस्टेक है, तो तुम देखोगे यहाँ पर, यहाँ पर जब लिमिट रखोगे तो ये लिमिट रखोगे तो यहाँ वन बाई टू तो यहाँ साइड में आ गया, तो कैपिटल आर का square minus small R square, तो जो pressure as a function of R बनेगा वो three G M square over eight pi R की पावर सिक्स R square minus small r square, ये वाला चीज़। तो ये वाली जो चीज़ है बेसिकली कुछ नहीं है, वह है pressure as a function of R. At centre की बात करोगे तो सेंटर पे बात करोगे यहाँ पे तो आर की वैल्यू ज़ीरो होगी और प्रेशर जो है वो मैक्सिमम होगा, और इस प्रेशर की जो मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी थ्री जी एम का स्क्वायर ओवर एट पाई आर की पावर सिक्स और मल्टीप्लाई कर दूँ स्मॉल आर की वैल्यू जीरो की आर का स्क्वायर, मतलब थ्री जी एम का square over eight pi R की पावर फोर, और ये मैक्सिमम वैल्यू है और ये सेंटर पर, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू है वो स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर है, दैट इज मिनिमम वैल्यू इसकी ज़ीरो है। ठीक है, तो मिनिमम वैल्यू ज़ीरो है और मैक्सिमम वैल्यू इस प्रेशर की ये वाली चीज़ है जो कि सेंटर पे है। इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई भी सॉलिड स्फीयर बनता है तो सेंटर से दूर जाओगे यहाँ तो प्रेशर की वैल्यू डिक्रीज होती जाती है। तो आई होप कि ये बेहतर तरीके से क्लियर हो गया होगा, बहुत आसान तरीके से समझाया हूँ, फ्लूइड का कॉन्सेप्ट है और कुछ नहीं है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। और भी इस पर क्वेश्चन देख लेना सर्च करके। Thanks for watching this video.